प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आद और नेवर मिस अनादर अपडेट टेलिकोम रेगलेटरी ओथोरिटी ओफ इंडिया यानि कि ट्राइको अभी तक 26 गिगाहट जी स्पेक्टरम के मुल्य निर्धारन के लिए दुरसंचार विभाग से अभी तक कोई भी संदर्व नहीं मिला है इस पर बयान देते हुए आरेश सर्मा ने कहा है कि इस संदर्व में दुरसंचार विभाग से पूछे जाने पर हमें अभी तक कोई भी प्रतिकरिया नहीं मिली है बीते साल दिसंबर में डिपार्टमेंट अफ टेली कम्मुनिकेशन ने कहा था कि जल्द हुए 24.75 से 27.25 गिगाहर्ज मिलीमिटर बैंड के निलामे के लिए इसका मुल्य निर्धारन करेंगे जानकारी के लिए बता दें कि 26 गिगाहर्ज बैंड टेलिकॉम उपरेटर्स द्वार एफिसेंट और एफोडेबल 5G सर्विसेज देने में उपियोगी होता है 26 गिगाहर्ज बैंड और द्योविक प्रेगों के लिए भी लाबकारी है परंतु सरकार के अंधरूनी सुत्रों के अनुसार मार्च अप्रेल के लिए नियोजित आगामी विक्री में 26 गिगाहर्ज बैंड स्पेक्ट्रम निलामी होने की संभावना नहीं है कि इसके अनुमोदन प्रक्रिया और मुल्य खोज में और अधिक समय लग सकता है वर्तमान समय के लिए डॉट के पास 5G सेवाव के लिए 3.3 गिगाहर्ज बैंड से 3.6 गिगाहर्ज बैंड 5G सर्विसेस के लिए उप्योगी होता है परन्तु दुरसंचार विसेसजगों का मानना है कि सरकार और ट्राइ के पास 26 गिगाहर्ज बैंड के मुल्य निर्धरन के लिए काफी समय बचा है इसके अंतरकत हुए इसकी सुरुवाप्ती मुल्य निर्धरन कर सकते हैं हाला कि एक्सपर्ट्स की माने तो 5G स्पेक्ट्रम निलामी के दौरा 26 गिगाहर्ज बैंड की निलामी होना काफी आविश्यक माना जा रहा है टेलकॉम न्यूज की रिपोर्ट पर लेटेश टेलीकॉम न्यूज सब्सक्राइब तो इस चैनल नाव